सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मैं गुरबाज सिंह डबरी डिस्ट्रिक्ट करनाल हरियाणा से आपसे रूबरू हो रहा हूँ। आज हम अपने गांव, अपने खेत गांव डबरी में, जो जिला करनाल हरियाणा के समीप है, वहाँ पर हम खड़े हुए हैं। और दोस्तों, क्योंकि गेहूं की अपनी जो फसल है वो अपने अंतिम चरण में है, परिपक्व अवस्था की ओर अग्रसर हो रही है और किसान ने भी अपनी कमर कस ली ही है, अपनी कंबाइन हार्वेस्टिंग को रिपेयर कर रहे हैं, शटरा रिपर को रिपेयर कर रहे हैं और अपने रख रखाव के लिए, भंडारण के लिए भी लगातार प्रयास कर रहा है। दोस्तों, गेहूं की काफ़ी सारी किस्मों के बारे में हमने अपने यूट्यूब चैनल पर आ, वीडियो अपलोड्स करी हैं, आपकी सेवा करी है और आप, हम ऐसा मानते हैं कि हमारे वीडियो से हमने जो जानकारी आपके साथ साझा करी है, एज ए प्रगतिशील किसान होने के नाते आप उससे लाभान्वित ज़रूर हुए हैं, क्योंकि आपके कमेंट्स आते हैं, हम देखते हैं उसमें कि आप काफ़ी लाभान्वित हुए हैं। आज हम गेहूं की एक ऐसी किस्म है जिसके बारे में बहुत कम किसान जानते हैं, लेकिन उसका वर्चस्व, उसका वजूद आज भी किसानों के दिलों में बरकरार है। भारत में, उत्तर भारत की बात करते हैं तो काफ़ी बड़े रकबे में गेहूं की फसल ली जाती है, लेकिन उसमें से हमारे अगर भारत की बात करते हैं, काफ़ी सारी मृदाएँ, मिट्टी ऐसी हैं जो लवणीय एवं क्षारीय हैं। दूसरे शब्दों में कहें कि वो कलर वाले खेत हैं, पानी खारा है, वहाँ फसल नहीं ली जा सकती गेहूं की। आपको बरसीम की बिजाई करनी पड़ेगी, जहाँ कुछ ढैंचा वगैरह कुछ ऐसी तरह का आपको हरी खाद का प्रयोग करके आप उसको सुधार सकते हैं। ये बात की बातें हैं, लेकिन गेहूं किस तरह की ली जाए ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान करनाल, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अंतर्गत ये संस्थान आता है जो कि करनाल में स्थित है। हिंदी में बात करते हैं, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान, central soil salinity research institute Karnal, आ, उनके द्वारा कलर की, कलर की मिट्टी के लिए, मृदाओं के लिए कुछ वैरायटियाँ रिलीज़ की गई हैं। 2013-14 में एक किस्म को रिलीज़ किया गया के के आर एल दो सौ दस। दोस्तों, गेहूं की एक ऐसी किस्म जिसने किसानों को अपने बंजर खेतों में सोना उगाने का मौका दिया। संस्थान का एक अकथक और भरकस प्रयास रहा। 210 के बाद 213, दो सौ तिरासी, के आर एल दो सौ तिरासी, के आर एल दो सौ तेरह ऐसी उन्नत किस्में दी जिसने किसानों की आर्थिक स्थिति को सुधारने में महत्वपूर्ण योग दिया, आर्थिक लाभ अर्जित करने में मौका दिया और उनके शुद्ध लाभ में भी मुनाफा हुआ। आज हम जिस खेत में खड़े हुए हैं दोस्तों, ये के आर एल दो सौ दस का ब्रीडर सीड है। सत्ताईस नवंबर की इसकी बिजाई की गई है और ये हमको सी एस एस आर आई के जो क्रॉप इम्प्रूवमेंट सेक्शन है वो डॉक्टर नीरज कुलश्रेष्ठ के द्वारा अनुमोदित ये किस्म है। उन्होंने इस वैरायटी को डेवलप करने में महत्वपूर्ण योगदान डॉक्टर नीरज कुलश्रेष्ठ का रहा है। हम उनके बहुत धन्यवादी हैं कि उन्होंने हमारे को ब्रीडर सीड दिया है। काफ़ी सारे हमारे पास फ़ोन आ रहे थे श्री मुक्तसर साहिब मानसा हरियाणा की बात करते हैं तो भिवानी ज़िले हैं, जो भिवानी ज़िला है वहाँ पर कलर की बहुत बड़ी समस्या है और यूपी में भी काफ़ी बड़े लेवल पे 210 का उत्पादन लिया जाता है किसानों के द्वारा। तो ये जो किस्म है इसके किसकी मुख्य विशेषताएं हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। दोस्तों ये जो कलर की वैरायटी है, कलर के खेत में जहाँ कलर की चसक है वहाँ पर इसका 18 से 22 क्विंटल के आसपास उत्पादन लिया जा सकता है। और जो सामान्य मृदाएँ हैं, जो किसान भाई नई वैरायटियों के पीछे भागते हैं, उनका उत्पादन लेना चाहते हैं, मैं उनसे भी आग्रह करूंगा कि आप KRL 210 ज़रूर लगाएं। आपकी सामान्य मृदा है, आपकी भारी मृदा है, भारी से जो सामान्य मृदा है वहाँ भी इसका उत्पादन 22 क्विंटल से लेके छब्बीस छब्बीस क्विंटल और सताईस क्विंटल के आसपास इसका लिया जा सकता है। इसकी कद की बात करते हैं तो ये 90 से पचानवे सेंटीमीटर इसका कद है। इसमें गिरने की आशंका नहीं है। इसका तना बहुत मजबूत है जो खड़ी रहती है। संस्थान 5 नवंबर से इसकी 25 नवंबर तक इसकी बिजाई रिकमेंडेड करता है। दोस्तों ब्रीडर जो सीड है वो प्रजनक सीड है जिससे बीज की आने वाली पीढ़ियाँ तैयार की जाती हैं। इससे हमने जनक सीड बनाना है, foundation seed का फाउंडेशन जिसको बोलते हैं, आधार बीज बनाएंगे, foundation seed बनेगा और उसके बाद आ, किसानों में वितरित किया जाएगा। इस वैरायटी में किसान भाई आज इस वैरायटी को रिलीज़ हुए कम से कम सात साल हो गया। इसमें पीला रतुआ और भूरे रतुए की शिकायत बिल्कुल भी नहीं है। बहुत अच्छी किस्म है, किसान इसका अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। हमने अक्सर पिछले पाँच छः साल से लगा रहे हैं। हमारा इस इस किस्म का जो उत्पादन है 24 क्विंटल से नीचे नहीं रहा है। ये एवरेज बात कर रहे हैं, चाहे हमारे पास इस वैरायटी के चार किले हैं, चाहे पाँच हैं, चाहे तीन हैं, उत्पादन 24 क्विंटल के आसपास रहा है। क्योंकि ये वैरायटी का जो ड्यूरेशन है वो 135-140 दिन है और ये ठंड में पक के तैयार हो जाती है। इसकी जो बालियाँ हैं वो उनमें जो दाने हैं वो काफ़ी घिनके हैं और उत्पादन भरपूर देने की क्षमता रखती है। हम ब्रीडर सीड से हाँ आधार बीज बना रहे हैं, यानी हम प्रजनक सीड से आधार बीज बना, ब्रीडर सीड से फाउंडेशन बीज बना रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी किस्म है, गिरने की दिक्कत नहीं है, उत्पादन बहुत बढ़िया है, येलो रस्ट और ब्राउन रस्ट नहीं है। जो जिन भाइयों की ज़मीनें कलर वाली हैं, खारे पानी वाली हैं, वो इस वैरायटी को जो लगाकर अधिक उत्पादन ले सकते हैं। स्पेशली जैसे मैंने कहा कि श्री मुक्तसर साहिब, मानसा और उत्तर प्रदेश के काफ़ी सारे हिस्से हिस्से हैं और साथ के साथ भिवानी ज़िला जो हमारे हरियाणा का आता है, हरियाणा प्रदेश का आता है, वहाँ के किसान भी इस वैरायटी को लगा सकते हैं। हमारे पास बीज इसका उपलब्ध रहेगा। और इसी के साथ साथ मैं यहाँ ये भी कहना चाहता हूँ कि आने वाले टाइम में कुछ दिन में हम KRL दो सौ तिरासी का वीडियो भी अपलोड करेंगे।
जो कि बहुत अच्छी किस्म है। हालांकि ये वैरायटी यूपी के लिए रिकमेंडेड है, लेकिन वातावरण में कोई ज़्यादा बदलाव ना होने के कारण हमारे हरियाणा के किसान, पंजाब के किसान भी इसका भरपूर उत्पादन ले सकते हैं, क्योंकि ये वैरायटी बहुत अच्छी है। हाल ही में 2018 में वैरायटी रिलीज़ KRL दो सौ तिरासी के बारे में वीडियो लेके आपसे जानकारी रूबरू होते रहेंगे। आपको हम इस खेत को दिखाना चाहेंगे नज़दीक से, किस तरह से इस खेत की बालियां हैं और लहला रहा है ये खेत। देखिए दोस्तों, किस तरह से लहलहा रहा है ये खेत। KRL दो सौ दस, आप दूर तक नज़र मारें तो ये KRL दो सौ दस है। ब्रीडर सीड लगा रखा है, प्रजनक सीड लगा रहा है, जिससे आधार बीज का उत्पादन किया जाएगा। KRL दो सौ दस C S S R I Karnal केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान के द्वारा 2013-14 में रिलीज़ वैरायटी है, जिसने किसानों को अपने कलर वाले खेतों में सोना उगाने का एक मौका दिया है। इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। जिन किसानों पटियाला के आसपास में काफ़ी एरिया कलर वाला है और इस वैरायटी का काफ़ी प्रचलित है, वहाँ पर दबदबा है, किसानों के पास बीज मुहैया नहीं हो पाता है, इसलिए हमने ब्रीडर सीड लगा रखा है ताकि जो हम अपने किसान भाइयों को आधार बीज दे सके, foundation बीज दे सके, ताकि ता जो एक अच्छा उत्पादन ले सकें। KRL दो सौ दस दोस्तों, KRL दो सौ दस C S S R I Karnal के द्वारा रिलीज़ वैरायटी। इसी के साथ मैं KRL दो सौ तिरासी की वीडियो आपके साथ साझी करूंगा। इसी के साथ आपको आपके साथ जो शब्दों को विराम देता हूं। जय जवान, जय किसान।